हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको glycolic acid 6% के बारे में बताने वाली हूँ। glycolic acid के बारे में आपको बता दूँ कि मार्केट में जितने भी क्रीम्स हैं, जैसे फेस वॉश, टोनर, मॉइस्चराइज़र आप लेते हैं, इस तरह के सारे प्रोडक्ट्स में glycolic acid की मात्रा ज़रूर होती है। आप जितने भी ब्यूटी प्रोडक्ट्स के इंग्रेडिएंट्स चेक करेंगे उसमें आपको glycolic acid की मात्रा दिखेगी ही दिखेगी। वैसे तो कई ऐसे डर्माटोलॉजिस्ट हैं जो इसको प्रयोग करते हैं काफ़ी मात्रा में। ये स्किन पीलिंग का काम करती है, यानी चेहरे पे होने वाले दाग धब्बे हैं, खास करके अगर आपकी चेहरे पे पिंपल्स के काफ़ी अधिक दाग हो चुके हैं, इसके इसके अलावा झाइयाँ पड़ चुकी है, झुर्रियाँ पड़ चुकी है स्किन में, ये इसे बहुत ही अच्छी मात्रा में ठीक करता है। इस क्रीम के बहुत सारे फ़ायदे हैं जो आपको ट्रीटमेंट के रूप में मिलने वाला है, आपको पूरी जानकारी दूंगी। साथ ही साथ इसके क्या नुकसान है, किस तरह से आप प्रयोग करेंगे कि आपको बेस्ट रिजल्ट मिले, नुकसान में आपको क्या-क्या हो सकता है, साथ ही साथ आपको ये भी जानकारी देने वाली हूँ कि इस क्रीम को किस तरह प्रयोग करेंगे कि आपको फ़ायदे अधिक हो और नुकसान कम हो। ये एक एसिड है जो स्किन पीलिंग का काम करता है, यानी चेहरे की पतली पतली परत निकालता है, जिससे आपके ऊपर की स्किन हट जाती है और नीचे की जो स्किन है वो बिल्कुल बेदाग और अच्छी दिखाई देगी। ये क्रीम 0.1% से स्टार्ट होता है, आगे आपको 12% तक की glycolic acid की क्रीम मिलेगी। इस क्रीम को आप प्रयोग कर सकते हैं अपने चेहरे के लिए, लेकिन आप जब भी अपने स्किन के लिए प्रयोग करते हैं तो आपको सबसे कम मात्रा से स्टार्ट करनी होगी। अगर आपकी स्किन काफ़ी ऑयली और सेंसिटिव है तो आप 0.1 से 6% तक यूज कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपकी स्किन नॉर्मल है और काफ़ी दाग धब्बों से भरी हुई है तो आप 6% से ऊपर 12% है वो भी प्रयोग कर सकते हैं। अब बात करते हैं इस क्रीम को किस तरह से प्रयोग करना है। इस क्रीम को जैसा कोई भी फेयरनेस क्रीम प्रयोग करते हैं उस तरह प्रयोग नहीं करना है, बल्कि आपको इसे अल्टरनेट डे में यूज करना है, यानी 1 से 2 दिन छोड़ करके लगाना होगा। इस क्रीम को केवल रात के समय में प्रयोग करना होगा। फेस वॉश करने के बाद उसे सुखा लीजिए, फिर एक पतली परत स्किन पे लगाइए, पूरे स्किन पे, और रात भर रहने दें और दूसरे दिन आपको धो करके साफ़ कर लेना है सुबह। अगर आपको लगता है कि इस क्रीम को लगाने के बाद आपकी स्किन काफ़ी ड्राई हो रही है, सूख रही है, इसके साथ साथ स्किन की काफ़ी पतली पतली परत निकल रही है, तो आप इसे 2-3 दिन छोड़ करके ही प्रयोग करेंगे। अगर आप इसे रोज़ प्रयोग करते हैं तो इसके साइड इफ़ेक्ट बहुत अधिक देखने को मिलता है, क्योंकि इससे स्किन पीलिंग होती है, यानी स्किन की पतली पतली परत निकलती है। अगर आप उससे बचना चाहते हैं तो आपको इसे 2-3 दिन छोड़ करके फिर लगाना होगा। फिर जैसे आपकी स्किन नॉर्मल होगी एक दिन फिर से लगाएं और फिर 2 दिन के लिए रेस्ट दें। इस तरह से आपको एक सप्ताह फिर एक महीना इस तरह से आपको लगातार यूज करना है। शुरुआती दिनों में आप 2 से 3 दिन छोड़ के लगाएं, उसके बाद आप एक-एक दिन छोड़ करके लगा सकते हैं। Glycolic acid का नेचुरल सोर्स गन्ने का रस है और इसके अलावा अंगूर में भी पाया जाता है।
ये क्रीम बेस्ट वर्क करता है। अगर आपके स्किन पे काफ़ी झुर्रियाँ हैं, झाइयाँ हैं, उसे ठीक करने में मदद करता है। इसके साथ साथ आपके स्किन पे रोम छिद्र है, यानी चेहरे पे जगह जगह गड्ढे गड्ढे निशान दिखाई देते हैं, तो उसे भी ठीक करने में मदद करता है। इसके साथ साथ अगर आपकी स्किन पे लगातार पिंपल्स आ रहे हैं तो इस क्रीम को लगाने के बाद आपके पिंपल्स तो दूर होगी ही, साथ ही साथ आपके आने वाले पिंपल्स को भी ये रोकने में मदद करता है। स्किन के डेड सेल्स को हटाता है, यानी चेहरे की ऊपरी परत जो गंदी हो चुकी है, ख़राब हो चुकी है, वो उसे निकालने में मदद करता है। ये त्वचा में काफ़ी अच्छे से क्लीन करता है और उसे पोषण भी देता है। आप इसे प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन इसका कम मात्रा में प्रयोग करेंगे तो ये आपके लिए ज़्यादा बेहतर होगा। अगर आप अधिक मात्रा वाले glycolic acid की क्रीम को प्रयोग करते हैं, जैसे छः परसेंट से ऊपर का, तो आप अपने डॉक्टर के सलाह से ही प्रयोग करें। इसे इस क्रीम का बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट नहीं देखा जाता है। अगर आप दिए गए निर्देश अनुसार इस क्रीम को प्रयोग करते हैं तो आपको ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलेगा। फिर भी आपकी स्किन glycolic acid लगाने से धूप में सेंसिटिव हो सकती है, तो आप चेहरे को धूप से बचाएं, जैसे दुपट्टा या स्कार्फ से, या फिर आप चाहें तो सनस्क्रीन का भी प्रयोग कर सकते हैं जो आपको धूप की हानिकारक किरणों से बचाएगी। सेफ और सुरक्षित क्रीम है अगर आप कुछ बातों का ध्यान रखें तो। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको आगे भी मिलता रहे। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।